सत साहब, स्वागत है आप सभी का SunilRay official में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारे समाज में जो इंसान की एक बहुत बड़ा भ्रम होता है अपने बच्चे को लेकर के कि हम बच्चे पैदा करेंगे, हमें लड़का बच्चे में और हमें लड़का होना चाहिए। और जिस भाई व बहन का लड़का नहीं है तो वो सोचते हैं कि हमारे जीवन किसी नरक से कम नहीं। तो मैं कहना चाहता हूं आप सभी को कि आप यदि इस भ्रम में हैं तो आज से ना रहें, क्योंकि ये संसार जो है क्या है और हमें किस आधार पर जीना चाहिए, वो पूर्ण परमात्मा की क्या आदेश है और हमें उनकी विधान अनुसार कैसे चलना है, ये आपको जब पता चलेगा जबकि आप सतगुरु बंदी छोड़ रामपाल जी महाराज जी के शरण में आएंगे, वह तत्वदर्शी संत के शरण में आएंगे और वह सतनाम जब आप प्राप्ति करेंगे तब आपको पता चलेगा। क्योंकि यह काल की दूतों ने हमें इस तरीका से भरमा दिया है कि हमें पता ही नहीं चलता अपने जीवन की क्या राह है, हमारी क्या उद्देश्य से मानव जीवन मिला है, हमें क्या करना चाहिए, ये बात की हमें थोड़ा सा भी आभास नहीं होता है। और हम जो जगत कर रहे होते हैं, जो हमें जगत द्वारा ताना मारे जाते हैं, उन्हीं को हम अपने दिल के अंदर ही अंदर कोस कोस करके रो रहे होते हैं और भगवान से यही कामना करते रहते हैं कि हमें एक पुत्र हो जाए। समाज में हमें देखने के लिए मिलता है, लोग सारा जीवन अपने जो है दुखों से कमाता है, कितने कष्ट कर कर के पैसे जमा कर कर के अपने बच्चे को पढ़ाता है, लिखाता है, कोई डॉक्टर बनाता है, कोई इंजीनियर बनाता है। जब बच्चे डॉक्टर या इंजीनियर हो जाता है तो क्या करते हैं, अपने बीवी बच्चों को लेकर के बाहर रहने लगते हैं, माँ बाप को छोड़ देते हैं। या मान लीजिए आपके बच्चे बहुत अच्छे हैं, संस्कारी है, आपको रखते भी हैं और आप सतभक्ति किए नहीं, आपको कैंसर हो गया या अन्य कोई बीमारी हो गया, तो आपके बच्चे और जो है आपकी बहू तो सेवा करेंगी, लेकिन क्या आपकी वह बीमारी में शामिल हो पाएगी?
वो कष्ट तो आपको ही भोगना होगा। लेकिन हमारे गुरुजी बंदी छोड़ सतगुरु रामपाल जी महाराज ये दावा करते हैं और ये सत्य भी हैं। आप देखते देखते हैं, अगर यूट्यूब देखते हैं तो यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको देखने के लिए मिलेंगे। अगर आप टीवी देखते हैं तो टीवी के माध्यम से, साधना चैनल के माध्यम से, या बहुत सारे ऐसे चैनल पर भी सत्संग आता है गुरु जी की, उन पे देखने के लिए मिलेगी आपको। तो मेरे भाई एवं बहनों, क्या बोलते हैं हमारे शास्त्र और हमारे गुरु जी कि एक लेवा एक देवा दूतम, कोई किसी का पिता न पूतम। यह संसार में यदि आज किसी को हमें पुत्र मिला है तो ये संस्कार बस हम उसके पिता है, वो हमारे पुत्र है। एक बार की बात है, हमारे गुरुजी सत्संग में बताया है, आपको हम संक्षिप्त में बताते हैं कि एक ऋषि था, वो ब्रह्मा विष्णु महेश से वह बोले थे कि हमें जो है त्रिगुण मय माया में नहीं डालना, जब हम संसार में आएंगे, उत्पन्न होंगे। तो उसने भी बोल दिया था कि नहीं, ये हमारे बस की बात नहीं। तो बोला जब इंसान गर्भ में रहता है तो उन पे कोई ये जो है उनकी जाल नहीं चलता काल की, और वो स्वच्छ होता है, वो उसको पूरा पूरा याद होता है और परमात्मा की भक्ति करता है और उसमें ही गर्भ में ही वो परमात्मा की याद करता रहता है। लेकिन जब वो गर्भ से निकल जाता है तो काल के त्रिगुणमय माया का जब चक्र चलता है तो सब यादाश्त भूल जाते हैं। तो एक हुआ क्या कि जब निकला तो 10-12 मिनट के बाद में जो है उनको उठ गया और उनके पिता वेद व्यास थे। तो वेद व्यास बोला कि बेटा 12 साल तो गर्भ में रहा, एक बार हमें अपनी शक्ल दिखा दे। तो बच्चा बोलता है कि नहीं पिताजी, हमें मत देखिए, नहीं तो फिर ये मोह माया में रह जाएंगे, फिर एक एक कष्टी मिटाना है हमें। तो ये संसार जो है और ये काल जो है हमें आभास नहीं होने देता है। परमात्मा की प्राप्ति के लिए नहीं चाहता है कि यहाँ की जो जीव है परमात्मा प्राप्ति करे, क्योंकि हमको वो निकालना नहीं चाहता, क्योंकि उन्हें श्राप लगा है 1 लाख मानव शरीर धारी प्राणी को खाने का और 1.25 लाख पैदा करने का, तो इसलिए वो नहीं चाहता है।
तो हमें ज्ञान कब होगा और इन सामाजिक बकवादों से, जगत की बकवादों से हमें छुटकारा कब मिलेगा? जब हम पूर्ण परमात्मा की शरण में आएंगे, जब हम तत्वदर्शी संत के शरण में आएंगे और हमें तत्व ज्ञान की प्राप्ति होगा, जब हम पत, हमें पता चलेगा कि हमें क्या करना चाहिए और मानव जीवन की मूल्य उद्देश्य क्या है। तो यह चीज़ आपको पता करने के लिए, अपने मानव जीवन को उत्तम बनाने के लिए, अपने मानव जीवन को सफल बनाने के लिए आप एक बार अवश्य सुनिए जगत गुरु तत्वदर्शी santrampaljimaharaj की अमृत वचन। यदि आप YouTube देख रहे हैं तो santrampaljimaharaj करके सर्च करके उनकी मंगलमय प्रवचन जरूर सुनिए। व टीवी यदि देखते हैं तो साधना चैनल, ईश्वर चैनल पर आता है, आठ से नौ बजे तक, साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक सत्संग आता है, उन पे अवश्य सुनिए। और एक बहुत ही अच्छी बात है, खुशखबरी है कि यह संसार में पाँच सौ से अधिक नामदान केंद्र खुले हुए हैं जो मुफ्त में नामदान दिया जाता है। और तो और हमें ऑनलाइन नाम दीक्षा लेने का भी जो है, निःशुल्क नाम दीक्षा लेने का भी जो है सुविधा बंदी छोड़ रामपाल जी महाराज जी ने हमें दिए हुए हैं। तो जब आपको किसी भी जगह पे जाने की ज़रूरत नहीं, यदि आपके पास मोबाइल फ़ोन है तो आप सत्संग देखिए और उन्हीं के जो नीचे पट्टी चलता है उनसे संपर्क करके आप ऑनलाइन भी नाम दीक्षा ले सकते हैं और अपने जीवन की कल्याण करा सकते हैं। तो कैसा लगा आज की वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इतना कहते हुए अंत में यही कहूँगा कि जीव हमारी जाति है, मानव धर्म हमारा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्म नहीं कोई न्यारा। सत साहब।